गर्मी के मारे उसका बुरा हाल था लेकिन वो क्या कर सकता था? वो धीरे धीरे चलता हुआ बहुत दूर जा रहा था तभी दो हन्स हवा में उड़ रहे थे उड़ोंने कच्वे को देखा और एक दूजे से कहा वो देखो विचारा कच्वा इतनी गर्मी में अपनी मंजिल की तरफ जा रहा है चलो हम उसकी मदर्द करते हैं हम उसे अपने स साथ उड़ा कर ले चलते हैं हाँ ठीक है दोनों हन्स उस कच्वे के पास पहुंचे और बोले कच्वे भाई कच्वे भाई तुम इतनी गर्मी में इतने परिशान होकर चले जा रहे हो क्यों न तुम हमारे साथ उड़ कर चलो मगर कैसी वो जो सामने पेड़ की टहनी कर लूँगा और एक सिरा ये वला हन्स पकड़ लेगा और तुम बीच से इस टहनी को अपने मुझ से मजबूति से पकड़ लेना मगर ध्यान रहे जब हम उपर उड़ रहे होंगे तो तुम कुछ बोलना मत नहीं तो तुम्हारे मुझ से टहनी छूट जाएगी और तुम नीचे गिर कर मर जाओगे बस हम पर विश्वास रखना ठीक है जैसा तुम कहते हो मैं वैसे करूंगा हन्स भाई उसके बाद उस पड़ी हुई टहनी का एक सिरा एक हन्स ने अपने मुझ से पकड़ा तो दूसरा सिरा दूसरे हन्स ने और कच्वे ने अपने मुझ से उस वह गिर ना जाए उसने अपना मुझ खोल दिया और दोनों हन्सों से कहा हन्स भाई हन्स भाई हम लोग बहुत उपर उड़ रही है तुम लोग मुझे गिरा तो नहीं दोगे ना इतना कहना था कि कच्वे के मुझ से वह टहनी छूट गई और कच्वा नीचे गिर कर मर गय इस कहानी से ये शिक्षा मिलती है कि कभी भी दोसरे पर विश्वास करो तो पूरा करो वरना मत करो